अवाज सुनता हर किसी की, ना ही भूला कोई हो, सबसे पहले याद उसकी, फिर सभी दुनिया की हो। आप सभी के अंदर मौजूद उस परंपिता प्रमात्मा की जोथ, उस परवर्दिगार मालक को, मेरा नमस्कार, सबसरी अकाल, अस्सलाम अलेकुम, आप सभी का हमारे इस यूटूब चैनल में वेलकम हैं। इल्म जोतिस, इल्म नजूम से मुहपत रखने वाले आप सभी दोस्तों का हमारे स्यूटूब चैनल में वेलकम हैं। आज हम इल्म जोतिस के हवाले से बात करेंगे परसन कुर्णी के बारे में। यानि कि जब इनसान अचानक आपके पास आता है और जब इनसान की कोई डेट और बर्त ना हो। जब इनसान के पास उसके जनम के समय की जनम का वक्त, जनम का दिन या टेवे के बारे में उसके पास कोई भी मकमल जो है उसके पास जानकारी ना हो। ऐसे वक्त में परसन कुर्णी का सहरा लिया जाता है। जिसे हम इंगलिस में हॉरेरी चार्ट भी कहते हैं। होरेरी चार्ट के लिए परसन कॉल्लि के लिए बहुत सारे विधिया हैं जिसमें की हाल नामे भी यूज किये जाते हैं और KP जो जो 30 की पत्ति है और KP अश्टोलोजी पूरी तरह से परसन पर ही अदारत है हौररी अश्टलोजी में अगर सबसे पहला नाम आता है तो वो कीपी का आता है और जब हम इसे सौधी अरब या पाकिस्तान अफगानिस्तान इन जो मुमालक हैं वहाँ पर परसन कुल्ली के लिए फाल नामे का यूज किया जाता है और भारत में भी बहुत से जगह पर जो बतीसा यंत्र होता था बतीसा यंत्र को भी परसन कुल्ली के तोर पर यूज किया जाता था लेकिन आज हम बात करेंगे इल्म नजूम इल्म जोतिस लाल किताब के हवाले से परसन कुल्ली के बारे में खालाएं कि यहां बहुत ही हैरानी का सबब है आपके लिए कि जो परसल कुंड़ी है उसके बाबत लाल किताब में कुछ नहीं लिखा लेकिन जिगह जिगह पंड़जी ने जो वक्त का ग्रह होता है वक्त के ग्रह के बारे में बहुत सारी बाते लिखी हैं पंड़जी ने और पंड़जी ने यहां तक बियान किया है कि जो वक्त का ग्रह होता है वो सबसी ज़्यादा बलवान होता है ताकत वर होता है तो इल्म-ए नजूम जो लाल किताब की जो मेरे पास ये जो बुक है इसका नाम है लाल किताब उनिसो 21 और इसमें पेज नंबर चार पर जो लाल किताब का आगाज है इस इल्मे जो 30 में जो लाल किताब 1941 है इसमें पंड़ जी ने आगाज के चैप्टर में इस तरह से बियान करते है कि नौ निद्धी को नौ ग्रह माना सिद्धी बारारासी है नौ जर्ब जब बारां गिलते माला होती पूरी है और इसी में नौ ग्रह बारारासी घुमें किसमत का आगाज हुआ रासी बारा और साथ ग्रह से नरक्च चारासी कटता है जिसमें दो ग्रहों का हवाला राहु कितु का भी लिया गया है तो यानि कि नौ ग्रह और जो बारारासिया है इनको पंड़जी ने जरब देकर जो माला पूरी की है वो 108 की बनती है और यह जोतिस के बहुत ही बड़े नियम है जिसे पंड़जी ने इलम जोतिस लाल किताब में इसे दर्ज किया है आप सभी जानते हैं कि जब हम जोतिस की बात करते हैं तो गरहों के साथ सितारों के साथ नक्षत्रों की भी बात की जाती है और जो हमारा भारतिय जोतिस है इसमें इंडियन अस्ट्रोजी में 27 नक्षत्र हैं 12 रासिया हैं और 9 ग्रह हैं तो जो नक्षत्र हैं एक एक नक्षत्र के चार चरन होते हैं हर नक्षत्र के चार चरन होते हैं और जो 27 नक्षत्र को जब पूरा करते हैं तो वो पूरा 108 चरन का एक चक्र बनता है उस चक्र में ही ये सारे के सारे जोतिस का सिधान्त है और उसी चक्र के पर वैदिक अश्टलोजी, केपी अश्टलोजी सबी के सबी सिधान उसी पर काम करते हैं इलम जोतिस लाल किताब में सिर्फ बारा खाने या रास्या या ग्रै ही नहीं है सितारे ही नहीं है इसके अलावा नक्स्तरों का भी जो हवाले हैं वो लाल किताब में दिये गए हैं तो यहाँ पर यह जो इल्म जोतिसलाल किताब के हवाले से आज हम देखेंगे कि जो परसंद कुर्डी बनाने का जो तरीका है सबसे पहला तरीका तो यह है कि जब भी कोई सख्स आपके पास आकर कोई सवाल पैदा करता है कोई सवाल करता है आपसे अपने जिन्दगी के मतलग की बताईए मेरे बारे में क्या हाल है अगर आप अपने आसन पर नहीं बैटे हुए यानि कि आप आफिस में नहीं बैटे या आपने कोई पहले से त्यारी करके नहीं बैटे हुए और वो आदमी अचानक ही आपको सोते हुए बैठते हुए या घूमते चलते हुए अचानक से सवाल कर देता है कि बताएए मेरा क्या हाल है जब उसके पास कोई टेवा ना हो तो ऐसे वक्त में जो उस वक्त की जो कुंडली होती है परसन कुंडली जिसे कहते हैं परसन कुंडली का सबसे बड़ा योगदान है जैसे कि अभी इस वक्त अगर मुझसे कोई सवाल करता है तो इस वक्त की जो कुंडली है वो धनुरासी के कुंडली चल रही है जिसमें की सनी लगन में है सूरज चंदरमा जो है वो साथ में घर में है बुद्राहू आठ है सुकर नो है बरिस्पती ग्यार में घर में है और मंगल केतु जो है दूसरी घर में है यानि कैसा इनसान जो है वो परिसानियों में इस प्रकार है कि वो अपने जो घर का मुखिया है घर की सारी प्रॉबलम है, सरकारी प्रॉबलम भी समस्याएं भी आ रही है, घर में जगडा कलेस भी रहता है और सबसे बड़ी प्रॉबलम है वो ग्रस्ती की, यहां में जो सबसे जो नीज के ग्रह हैं वो हमें दिख रहे हैं सुकर 9 में और राहु 8 में और जो है सूरच चंदरमा की उती जो सब्तमभाव में बन गई है सनी लगन में बैटा हुआ है तो हम यहां पर सबसे जो प्राबलम हमने डिटेक्ट करनी है जो सबसे नीज ग्रह है जो सबसे जिस ग्रह की तासीर जो है वो खानों के हिसाब से रास्चों के हिसाब से जो ग्रह सबसे नीज बैटा होगा वही इनसान की प्राबलम होगी और उसी में इनसान उसी प्राबलम म मुबदला होगा तो यह जो तरीका है यह पहला तरीका इस तरीके को मैंने कई बार वाखुब यूज करता हूँ और कई बार तो इससे आदमी की पूरी की पूरी कुंडली ही निकलाती है दूसरा तरीका जो मैंने बोला की नौ जरब जब बारा गिंते माला होती पूरी है वो ने कि लेक नशत्र के चार चरन होते हैं 27 नशत्रों को जब हम उसे 27 को चार से जब उसे मल्टिप्लाई करते हैं जर्ब देते हैं तो पूरी 108 बन जाता है और एक रासी में 9 चरन होते हैं 12 रासी में मिला कि ये पूरे 108 बन जाते हैं तो इसका तरीका क्या है परसन कॉल्डी ब मेरे दिमाग में वैसे ये बैदिक में भी मुझे बाद में पता लगा यूज की जाती है लेकिन इसे पहले मैंने मेरे दिमाग में इस किताब को पढ़ने के बाद ये ख्याल पैदा हुआ और इस मैंने तरीके को आज मैं तीन साल से यूज कर रहा हूँ और जहां तक मैं बता देना चाहता हूँ कि दुनियावी हिसाब किताब है कोई दावाई कुदाए नहीं मैं अपने आपको कोई उसका जो है दूत या अपने आपको भगवान के बराबरी या सरीक होने का मैं दावाई नहीं करता क्योंकि हम खुद भी हाड मास के पुतले इनसान हैं मैं अपने इनसानी दावे के साथ क्या सकता हूँ कि तकरीबन 95% मैं उस प्रमात्मा पे शोड़ता हूँ 95% जो है वो रिजल्ट है वो हमेशा है गुड आए और मेरे मन मताबक जो प्रेसानिया थी जो प्राबलम थी वो बिल्कुल प्रसन कुंडली में उसी टाइम हमें मिल गए तो इसका तरीका यह है कि जब भी कोई सक्सा कर आप कर से अगर आप अपनी गद्दी पे बैठे हूँ और आसन पे बैठे हूँ कि मेरे पास ना तो कुंडली है ना जनमतिती है कुछ भी नहीं है मैं बहुत प्रसान हूँ आप बताएं कि इसका हल क्या है तो हमने जो हल देखना वो इल्म जोतिस के हवाले से ही देखना है तो इसके लिए तरीका यह है कि हम इस इस इनसान से 108 के अंदर होना चाहिए अब फर्ज करें वो इनसान कहता है कि मैंने अपने मन में जो नंबर नियत किया है वो 28 है अब 28 में से हमने लगन निकालना है लगन निकालने का तरीका यह है उसे मैंने आपने बकाया था आप वीडियो के स्क्रिन साइड में देख सकते हैं मैंने उ आप सभी जानते हैं कि नौचरन होते हैं एक रासी में तो हमने जो 28 है नौतिया 27 यानि की तीन लगन पार हो गए 28 जो है वो करकलगन आ गया तो अभी हमने करकलगन की कुल्डी बना लेनी है और करकलगन की कुल्डी में जो जो गरह जहां बैठे होंगे उसे वहाँ पर हमने बैठा देना है जब हम करकलगन की कुल्डी बनाते हैं तो सूरज और जो चंदरमा है ये आपके बारवे घर में ब तो यहाँ पर जैसे राहू और बुद्ध लगन में आ गए, यानि कि वो इनसान किसी के दोरा यूज किया जा रहा है, उसकी तमाम के तमाम जो परिसानिया है, वो परिसानिया इसलिए है कि वो किसी इनसान के चक्र में फसा हुआ है, और राहू लगन में आकर उसे कन्फ्यू जुझे है क्योंकि राहू जब से लगन में आया है राहू जब लगन में आता है तो बहुत सारी इनसान को लॉट आफ कन्फیूजन देता है और वही जब चंदर इनसान का बारा आ जाए तो वो आपने कहावत तो तो सुनी होगी कि बीका नेर वाली की पानी पर पानी बरसता लेकिन ऐसा इंसान चलाख भी है लेकिन उसकी चलाख या उसकी किसी काम नहीं आ रहे हुए तो इस प्रकार से हमने ये जो जब उसने 28 बताया तो हमने तक कर कल लगल निकाल लेना है यानि कि जब भी अगर फर्ज करो किसी ने ये बताया कि 46 तो 9, 5, 45 यानि कि हमने कन्या लगन लेना है और उसमें भी जो एक मेन पॉइंट की बात है कि जो 28 चरन है 28 चरन जो हमारा सुरू होगा वो पुखन शतर से सुरू होगा और पुखन शतर जो है वो सनी का नक्षतर है यानि कि जो अभी हमारे पास करंट कुंड़ी आई जिसमें इनसान ने हमसे ये सवाल पूछे हैं कि वो परिसानी में मुबतला है और इसके लिए कोई उसे जवाब बताया जाए तो अगर उसने हमें करक लगन की जब कुंड़ी बनेगी तो करक लगन लगन में होगा तो उस सताब से सनी जो है वो चटे घर में आ जाएगा यानि कि अगर करक लगन की कुंड़ी बनी है और सनी चटे घर में आ गया है तो सनी शेक की प्रॉबलम है बिमारी है पेट से रि लाल किताब करने हैं। हो सकता है बहुत सारे लोग मेरे इस तरीके से सहमत ना हूं। हलांकि इल्म-छोतिस लाल किताब में प्रसन कुड़ी के बारे में कोई डिटेल से, कोई तफसील से, कुछ बात तो बता ही नहीं गई। इसलिए हम इसमें ये करेंगे कि ये जो तरीका है ये मैंने तीन साल से मैंसे यूज़ कर रहा हूँ इस तरीके के दोरा आप कभी भी जब भी किसी इनसान का जिनम्तती ना हो और इस के दार पे आप अगर किसी कुंडली ना भी हो तो भी उसके जिन्दगी के हलात को नहीं कब इनसान की जिन्दगी क्योंकि ये उस परमात्मा के हाथ में है कब मैंने अपनी जो ये अमानत है जान उस परवर्दिगार की उसे मैंने सौंप देनी है तो लोग दरसल जो इलम है जो जानकारिया है वो इसलिए सेर नहीं करते हैं कि अगर हमने किसी को बता दिया तो फिर मुझे कौन पूछेगा देखो ऐसा है कि किस्वत सब की अपनी होती है और हर इनसान अपनी किस्मत का मालक है जो मुझे मिलना वो मुझे मिलकर ही रहेगा तो मैंने इस इलम को जो जानकारी थी जो मैंने इस इलम जोतिस इलम नुजूम लाल किताब के हवाले से मैं मैंने जो समझा है वो हमने आप से सेर किया है तो इस प्रकार से आप जब भी किसी इंसान की कोई जनम कुन ली ना हो टाइम आप बर्थ ना हो इस प्रकार से आप उसके जिंदगी के जो मकमल हलात हैं मकमल हलात आप इस जर्ये से उसके जिंदगी के बारे में जान सकते हैं और उसके समस्याओं को दूर कर सकते हैं बसरत इतना सा हाल है कि अगर इस प्रसनलगन में जो ग्रै हैं अगर वो ग्रै फलके हैं तो ग्रै फलका कोई इलाज नहीं होता है ग्रै फलका इलाज करना मुश्कल हो जाता है क्योंकि जो उपाए हैं वो हमेशा रासी फलके ग्रै कही हों मंगल के दोर से गुजर रहा है और अगर इनसान की प्रावलम भी मंगल की हो तो उसे जो है उसका इलाज करना थोड़ा सा मुश्कल हो जाता है ऐसे वक्त में क्योंकि दुन्यावी साथ किताब है कोई दावाई खुदाई नहीं तो कई बार क्या होता है कि हम भी कई बार कई मामलों में मजबूर हो जाते हैं क्योंकि वो वक्त इस इस इनसान को भूगना ही पड़ेगा लेकिन फिर भी इस प्रसन कुर्णी के मताबक आप जो बाकी उपाए हैं उनको करके जिंद्गी से प्रसानियों को दूर कर सकते हैं तो ये तरीका था इल्म जोतिसलाल किताब के हवाले से प्रसन कुर्णी के बारे में इसमें आपने जो एक से लेके एक सौाख तक के जो नशत्रों के चरन है उनें चरन के ओबी चरनों के साब से आपने लगन डिफाइन करना है और उसके साथ ही आपने लगन के साथ जो नक्सितर था उससे नक्सितर का जो मालक है स्वामी है उसको भी आपने देखना है कि वो कौन्टा ग्रय है और वो ग्रय ключ में वो सबसे बड़ा की रोल जो है वो अदा करेगा इसमें दो ग्रह अदा करेंगे एक तो जो लगर में तकत पे बैठा हुआ है और जो उस वक्त का ग्रह है जैसे इस वक्त में मैं ये राहू का वक्त चल रहा है और इस वक्त में राहू जहां पे भी बैठा होगा आपका practical experience है, आपने इसके अरसे में practical करने के दौरान में आपने क्या सीका है? उसके अधार पर ही हर जूतसी जो है फैसला करता है, हर जूतसी के कुली देखने के नियम अलग अलग होते हैं और हर जूतसी का अपना अपना तरीका होता है. तो इसके अधार पर आप भी इस चीज़ को और इंप्रूब करें और अगर कोई नई जानकारी इस तरीके से आपकी लगती है तो उसे मेरे साथ भी सेर करें क्योंकि इस इलम की गलती बताने वाला मेरा सबसे बड़ा मददगार दोस्त होगा तो धन्यवाद आप सभी का अगर आपने अभी तक इस वीडियो को देख रहे हैं तो मैं आपकी हिम्मत की दाद देनी चाहूँगा आप में एक हिम्मत है इस विद्या को सीखने की समझने की और उस मालक परवर्दिगार से भी मैं यही मेरी गुजारिश से अरदास है प्रातना है कि खुसर हो अबाद दुनिया मालो जहां बढ़ते रहो मदद मालक अपनी देगा नेकी खुद करते रहो मैं लाश्ट में यही कहना चाहूँगा यह जो तरीका है इस तरीके को मैंने एक लाल किताब के इस सारे से मैंने इस तरीके को मैंने इजाद किया और इसके धारपेस में आपने किसी भी प्रकार की वैदिक प्रेडिक्सन, वैदिक उपाय नहीं लगाने हैं इसके according आपने जो भी देखना है, वो इलमेजोतिस लाल किताब के हवाले से ही देखना है और उसके according ही आपने उपाय करने हैं आगे आने वाले वीडियो में मैं जो गोचर देखे जाते हैं गोचर के बारे में और लाल किताब की चंदर कुल्डी कैसे बनाई जाती है चंदर कुल्डी के क्या महत्व है उसके बारे में भी आने वाले वीडियो में मैं इसका जिकर करूँगा आप सभी ने जो टाइम दिय उस टाइम के लिए मैं आप सभी का दिल से सुक्रियादा करता हूँ धन्यवाद